Hello guys, आज हम आप लोगों सिखांगे कैसे Microsoft Access में आप लोग data seat बना सकते हो, मदला mark seat बना सकते हो, cricket scoreboard करना सकते हो, तो चलिए सुरू करते हैं पहले से, तो देखिए, पहले आप लोग open करो Microsoft Office Access 2007, ये आपको start button से भी मिल जाएगा Microsoft Office से, तो पहले open करने के बाद blank database में आओ, इध कुछ भी लिख सकते हो, आपका मर्जी, save करने से पहले देखो, location check करना होता है, location देख लेना, कहां save होगा, तो मैं इधर save करूँगा, कि मेरे को अच्छा से मिल जाए, create करना, create करने के बाद ऐसा वाला interface आएगा, तो आपको पहले create में जाना पड़ेगा, table design में जाना पड field name होगा, data type होगा, और इधर आपको short form लिखना पड़ेगा, और इधर आपको full form लिखना पड़ेगा, okay, तो देखो, मैं जैसा जैसा लिखूँगा, आप भी ऐसा करना, capsule lock on कर देना, okay, rn, roll number, roll number को auto number select करना, automatic नाम लिखोगे, तो roll number add हो जाएगा, okay, sn, sn का मलदा होता है student name, student name text में करोगे, क्योंकि आप लोग को पता है, student name all time text में होता है, field size 20 है, format, बहुत बारी किसे करना होगे, कुछ गलती करोगे, तो बहुत दीकत हो जाएगा, student name, मेरको कल बहुत गलती होगे, student name, उसके बाद आप लोग इधर DOB, date of birth करना, okay, date of birth, date and time करना, okay, इधर caption में लेख जाना, date of birth, okay, date of birth करना, okay, इधर एक space मार दो, sorry, इधर नहीं, इधर एक space कर दो, उसके बाद, इधर gender, gen stands for gender, okay, तो इधर text कर दो, caption होता है, gender, okay, और gender का जो field है, gender का field होगा, six, क्योंकि six letters का अंदर होता है, तो field size six करना, okay, तो gender six करने के बाद, इधर आप लोग लिखना, IIP, IIP का मलदा होता है, if INS paid मलदा, तुने pay किया है या नहीं, तो इसको yes or no select करो, caption में लिख लो, if INS paid, okay, उसके बाद, आप लोग इधर बी लिख लो, बी का मलदा होता है, बिंगॉली, तो रेजाल्टों न इधर भी caption में लिखो, अच्छे से बारी-बारी कीसे करना, okay, गल्किया करोगे, तो बहुत बस्ता होगे, उसके बाद math, इधर लिखना, number, okay, इधर caption में लिख देना, mathematics, mathematics, इसके बाद इधर science, इधर number लिखना, और caption में लिखना, A-C-I-E-N-C-E, science, okay, इतना सब होने के बाद, आपको जो निकालना पड़ेगा, मल्दा, Microsoft Access में काम जो करना पड़ेगा, वो उसका है, total का, total भी number में निकलता है, तो इधर caption में लिख दो, total, उसके बाद, उसके बाद होता है, percentage, before percentage, यह भी number में निकलेगा, इसको भी caption में लिख दो, percentage, okay, और last में होगा, grade, g for grade होता है, okay, तो grade होता है, text में, okay, तो गलतिया मत करना, grade always text में होगा, तो caption में लिख दो, grade होगा, इपना कुछ करने के बाद, इधर होगा, ph, only object, ph का मलदा होता है, photo, photo का होगा, only object, इसका caption में लिख दो, photo, इतना कुछ होने के बाद, CTRL plus download करना होगा, करने से पहले एक बाद, चेक कर दो, सब कुछ ठीक है, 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 तो, yes करो, इसका नाम रख दो, results, okay, results, results, results of class, 10, result of class 10 कर दो, 10 करने के बाद, okay, यह जो message आएगा, जभी आएगा, there is no primary की defined, तो, इसको no करना, okay, no करने के बाद, देखो, यह create हो गया, तो, इधर left side में आके, इसके उपर double click करो, तुम्हारा हो गया काम, अब तुमको entry करना पड़ेगा, role number, auto number select है, इसले, नाम entry करो, सूरिया, उसके बाद entry करो, पीदीप, ता, उसके बाद entry करो, माई की टू, मतलब, आपको 200 या 300 तो, मिनिमाम करना ही पड़ेगा, उसके बाद, इने, हाँ, उसके बाद, सुभो, ऐसे आप लोग मैं तो ज्यादा नहीं कामी करके दिखाऊंगा, आप लोग ज्यादा ज्यादा करना होगा, धोनी, कोहोली, और राइना, और योग, राज, जा, देजा, और बीपलाब लिगे देता हूं, तो ये सब करने के बाद, आप लोगो इधार डेट और बाट से ले देखो, एक, गेटा बार, बहुत बारी-बारी किसे करना, कुछ भी करोगे तो गलती हाँ हो सकती है, इसलिए बहुत ही बारी-बारी किसे करना हो, मैं तो जल्दी-जल्दी आपको देखाडा हूंगी, ये सब आप लोगों इंट्री करना पड़ेगा, ज्यादा हार्ड नह साँ आप, सबताट बारी इस दाप निकालो, उसके बाद मैं इसो इसरे जेंडर में को इस mail कर देना, और देखो इधार, तुम अगर पुछ को प्ई करोगे तो जैसे में mail होगा उस to में कोपी करके पेस्ट कर देना चै तो ऐसे करोगे तो तो ओलगा घुम की्टаж लाउं phiला जल्दी की करता है इसलिए कर नाबर एक सो के अंदर हिंद चाहिए त्रूम को भाए सरही पिरेमज फेशाय का हो eh 41 54 45 457 44 48 85 65 मैं मनला कुछ भी बैठा रहा हूं के तुम लोग कुछ भी कर ले ना जो भी नामबर आएगा उसके लिटाब से तुटाल के घर में कुछ भी नहीं लिगना ओके तुटाल के घर को निकालना पड़ेगा ना गलतिया मत करना ओके कभी भी गलतिया मत करना आप लोग देखे जाओ आसानी से कैसे प्लाजा सकता है कभी भी तीन माला डिजिट बहुत बारी की से लिगना देख देखे एक भी गलति के लिए आपको बहुत पस्तावा हो सकता है देखो इतना कुछ करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा टोटाल का फॉर्मूला निकालने के लिए इधर आओ इसको क्लोज करो टोटाल के उपर डॉबल क्लीक करो क्लीक करने के बाद अपडेट में जाओ अपर तूमें जाओ और जो जूसभ्यक्ष लोगे मैं बिंगली इंगली इंगली इंगलीज आमाथ तो मैं आप लोगों बहुत धीड़े धीड़े दिखा रहा है और तो आप लोग का ऊपर से जाएगा दिमाग के यह सब करने के बाद लासमें क्डम एंट करनों देना टोटाल जो कर गोगँ इसका नाम देना टोटल öकस्का अब देखो आप रिजल में अगगे तो अब कर नहीं होगा इसलिए लिए इसको टोल कोना करना inés कघा डघे कानु सब्सके करते के लिए design view में जाओ design view में जाने के बाद हेट से create में जाओ query design में जाओ इधर आओ इधर add करो इसको close करो इसको percentage में के double click करो उसके बाद update में जाओ एक ही process बार बात दौर आना पड़ेगा तो इधर आने के बाद किया करना पड़ेगा कि तुम्हारा पार्सेंटेज का फॉर्मुला दा है total by number of subjects तो तुम भी कर दो total by number of subjects मैं चान subjects लियाता है इसलिए number of subjects चार्ट आगा आप 5 लोगे तो पास कर देना उसके बाद CTRL plus w दबाने के बाद yes उसके बाद इधर percentage तो पहले खोलना पड़ेगा पहले इसको खोलना पड़ेगा उसके बाद पर्सेंटेज के लिए थोड़ा दिक्कत होता है ग्रेट को बहुत अच्छे से लिखना होगे ग्रेट निकालने का फॉर्मुला देखला अच्छे से design view में जाओ फिर से वही वाला process दोड़ाओ हाई दा भाई welcome उसके बाद तुमको फिर से वही process query design में जाना पड़ेगा इधर आना पड़ेगा add करना पड़ेगा close करना पड़ेगा ग्रेट के युबड डवल क्लिक करना पड़ेगा update करने पड़ेगा अपडे20 क अर इसके बाद यह बहुत दिक्कत करता है, बहुत दिक्कत करता है, मेरे को तो आभी बहुत दिक्कत हो रहा है, आप लोग को दिक्कत नहीं होगा, आप लोग अच्छे से लिग लेना, यही होता है, ग्रेट का फॉर्मूला, आप लोग अपका फूर्ट का कॉंप्यूटर में अगर करोगे यही होगा क्रिट का फोर्मूला तो असी के बाद एक कमा कर देना आप लोगों को बहुत जज करकर के करना परेगा नहीं तो थोड़ा सा के लिए भी बहुत दिक्कत हो सकता है उके गलती कर देना यही बाद इसके बाद प्रोसेशन हाई एक बर करो रोगे ना तो तुमको प्रैक्टिस हो जाएगा इसके बाद 60 उसके बाद फिर से कॉमा उसके बाद यह नहीं उपकर बोक्टा अए लो बी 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 यही चीज बी के अंदर होगा बी करने के बाद फिर से कॉमा करना पड़ेगा उसके बाद फिर से आई आई और छोटा हे उसके बाद थर्ड ब्रेकेट के अंदर प थर्ड ब्रेकेट क्लोज उसके बाद greater than is equal to 40 okay 40 करने के बाद फिर से एक कॉमा यूज करना उसके बाद फिर से double inverted कॉमा के अंदर C उसके बाद फिर से double inverted कॉमा के अंदर D उसके बाद फिर से करने के बाद यह हो गया तुम्हारा फॉर्मूला चैसे लिग लो कभी कभी दिक्कत होता है करो जो खुला हुआ होगा पहले बंद करो के बहुत दिक्कत करता है यह इधर बहुत दिक्कत होता है तो देखो ए बाला हो गया तो रिजाल्स में आओ ग्रेट के उपार दबाओ यस करो यस करो देखो हो गया तो ऐसे होता है आप लोग का माक्सीट ओके तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट से यहार और आप लोग ऐसे कालर भी चेंज कर सकते हो देख लो कालर कैसे चेंज किया जाता है ऐसे किया और बैक्करण कलर दिये दिया ऐसा ओके तो ऐसे आप लोग माक्सीट बढ़ना सकते हो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट से यहार और सब्सक्राइब थैंक्यू बाई